हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम स्टार्ट करेंगे Exercise10.1। मैं इसका पूरा बेसिक्स आपको बता चुका हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि कोई भी चैप्टर करने से पहले उस एक्सरसाइज का Introduction Lecture जरूर देखो, क्योंकि अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो 10.1 एक्सरसाइज आपको कुछ भी समझ नहीं आएगी। हाँ, जिस बच्चे ने वेक्टर पहले पढ़ रखा है वो रिवाइज करना चाहता है उसके लिए देखना जरूर नहीं है, बट जो वेक्टर को स्टार्टिंग से कर रहा है उसके लिए पहले Introduction Lecture देखना जरूरी है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्वेश्चन समझ आएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं क्या करवाने वाला हूँ, सिर्फ क्वेश्चंस, एग्जाम्पल और क्वेश्चन। पूरी इंट्रोडक्शन इस एक्सरसाइज के बारे में जो जो कॉन्सेप्ट यूज होते हैं वेक्टर के, वो सारे के सारे मैंने Introduction Lecture के अंदर आपको बताए हैं। तो देखो, पहला एग्जाम्पल आपका Exercise10.1 का, यहाँ पे हम एग्जाम्पल्स करेंगे और सारे के सारे अनसोल्ड क्वेश्चन करेंगे। Represent graphically a displacement of 40 kilometre. कितनी दूर गए हो आप? 40 किलोमीटर। कहाँ पे, किस डायरेक्शन में गए हो? 30 डिग्री वेस्ट ऑफ साउथ। इसका मतलब मैंने आपको बताया हुआ है कि 30 डिग्री वेस्ट ऑफ साउथ का क्या मतलब होता है। तो पहले आप क्या करो, डायरेक्शन बना लो। Introduction Lecture जिसने देख लिया, एक भी क्वेश्चन इस पूरी एक्सरसाइज में ऐसा नहीं है जो आपसे ना हो, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ। तो आपको क्या जाना है, 40 किलोमीटर जाना है, वो तो हम बना देंगे, लेकिन जाना किस डायरेक्शन में ये जरूरी है। 30 डिग्री वेस्ट ऑफ साउथ, इसका मतलब है साउथ से वेस्ट की तरफ, साउथ से वेस्ट की तरफ 30 डिग्री। देखो बच्चों, ये है क्या साउथ, ये साउथ है ये वाली, और वेस्ट की तरफ यानी कि साउथ चलते चलते आप वेस्ट की तरफ मुड़ जाओ, इधर मुड़ जाओ, कितने डिग्री? 30 डिग्री, मतलब कि यहाँ पे आ जाओ। साउथ से चलते चलते वेस्ट की तरफ मुड़ जाओ, यानी कि आप साउथ की तरफ जाने वाले थे, मान लो सीधा आप है ना 30 डिग्री वेस्ट की तरफ मुड़ गए, तो इसको बोलेंगे 30 डिग्री वेस्ट ऑफ साउथ। ये आप गए, लेकिन कितने किलोमीटर? 40 किलोमीटर, क्योंकि वेक्टर में आपकी क्या होती है, डायरेक्शन प्लस मैग्नीट्यूड। डायरेक्शन तो आपकी ये हो ही गई है ना, मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड आपका 40 होना चाहिए, 40 किलोमीटर। तो मैं क्या करता हूँ, देखो ये लाइनें लगा देता हूँ, छोटी छोटी यूनिट बना देता हूँ, 1 मान लेता हूँ, 2, ये मान लेते हैं 3 और ये मान लेते हैं 4। तो ये कितना हो गया आपका, 40 किलोमीटर हो गई ये पूरी। यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, ये जो 1 यूनिट है ना, ये जो 1 यूनिट है वो किसके इक्वल है बच्चों, 10 किलोमीटर के। तभी तो आप दिखा पाओगे ना कि आपने ऐसी ऐसी 4 यूनिट बनाई है, तो ये कितनी दिखा रही है, 40 किलोमीटर की लेंथ दिखा रही है, यानी कि इसका मैग्नीट्यूड कितना है, 40, और डायरेक्शन आपने इस एरो से क्या है दिखाई दी। तो हम ये इसको नाम दे देते हैं, मान लो पी, इसको नाम दे देते हैं क्या, ओ। तो हम लिखेंगे लास्ट में हेयर, लास्ट में क्या लिख दो बच्चों, हेयर ओपी वेक्टर। ये जो ओपी वेक्टर है ना आपका, OP vector shows a displacement of, ये 40 किलोमीटर की डिस्प्लेसमेंट दिखा रहा है, a displacement of 40 किलोमीटर, लेकिन डायरेक्शन भी कहाँ पे, कहाँ पे, 30 degree west of south, 30 degree west of south, मतलब कि इस डिस्प्लेसमेंट को हमने एक वेक्टर के थ्रू शो करना था ग्राफ पे, हमने शो कर दिया। ये कौन सा वेक्टर है बच्चों, ओपी वेक्टर। इसने डायरेक्शन भी बता दी, यहाँ पे 30 डिग्री भी हमने लिख दिया, और इसका मैग्नीट्यूड कितना है 40, ये भी हमने क्या है डिफाइन कर दिया। क्वेश्चन खत्म। अब देखो आपका सेकंड एग्जाम्पल। सेकंड एग्जाम्पल में सिर्फ बच्चों आपको क्लासीफाई करना है इन मेजर्स को। ये जो है स्केलर्स है या फिर क्या है vectors है। 5 सेकेंड ये टाइम होता है, ये क्या है टाइम है, टाइम क्या होती है स्केलर क्वांटिटी होती है, ये मैंने आपको सारा Introduction Lecture में बताया हुआ है। 1000 सेंटीमीटर क्यूब ये क्या होती है बच्चों वॉल्यूम होती है, अगर आपको नहीं पता वॉल्यूम, वॉल्यूम भी क्या होती है स्केलर क्वांटिटी होती है। एरिया होता है, वॉल्यूम होती है, स्पीड, टाइम, डिस्टेंस, ये सारी की सारी क्या होती है स्केलर क्वांटिटी होती है। फिर उसके बाद देखो आपका थर्ड क्वेश्चन है 10 न्यूटन। न्यूटन किसकी यूनिट होती है फोर्स की, और फोर्स क्या होती है बच्चों vector quantity. It is a force and force is a vector quantity, आपको सब चीजों का पता होना चाहिए। फोर्थ है 30 किलोमीटर पर आवर, आपको ये पता है ऐसे क्या लिखी जाती है स्पीड लिखी जाती है। 30 किलोमीटर पर आवर ये तो स्पीड है, और स्पीड क्या होती है स्केलर क्वांटिटी, यानी कि आप जो चीजें बचपन से पढ़ते आए हो ना, आप ये मान लो वो सारी की सारी क्या है स्केलर क्वांटिटी है। 10 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब बच्चों ये क्या होती है डेंसिटी होती है, है ना। डेंसिटी हम जैसे वेट निकालते हैं किसी भी चीज़ का, सॉरी मास, मास निकालते हैं कि एक सेंटीमीटर क्यूब में 10 ग्राम मास है तो उसको डेंसिटी बोलते हैं, और डेंसिटी क्या होती है हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है। फिर सिक्स्थ है अपना 20 मीटर पर सेकंड, 20 मीटर पर सेकंड आप गए हो टुवर्ड्स नॉर्थ, यहाँ पे देखो डायरेक्शन भी बता दी, यानी कि स्पीड के साथ साथ अगर डायरेक्शन भी बता दी जाए तो वो क्या बन जाती है, वो वेलोसिटी बन जाती है। क्या बन जाती है वेलोसिटी, और वेलोसिटी क्या होती है एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। यहाँ पे स्पीड तो है ही है लेकिन डायरेक्शन भी होगी किसकी तरफ, नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ, ये वेलोसिटी बन गई आपकी। अब देखो बच्चों ये क्वेश्चन आपका हो गया खत्म। अब इस फिगर के अंदर आपको तीन, ये तीन चीजें बतानी है, इसमें कोलिनियर वेक्टर कौन से हैं, इक्वल और को इनिशियल। Introduction Lecture अगर आपने देख लिया तो इस पूरे क्वेश्चन का आंसर आप बहुत आसानी से दे दोगे। देखो कोलिनियर वेक्टर मैंने आपको बताया हुआ है, कोलिनियर का मतलब क्या होता है, जो एक ही लाइन के पैरेलल हो या फिर एक ही उनकी दोनों की सपोर्ट क्या हो बच्चों, सेम हो। जैसे आप खुद देखो ये जो वेक्टर है सी वेक्टर, ये क्या है बच्चों, यहाँ पे सी वेक्टर, और ये क्या है आपका डी वेक्टर, और ये क्या है आपका बच्चों ए वेक्टर, है ना। यहाँ पे ये मत समझना कि ये इधर जा रहा है, ये डायरेक्शन नहीं है, ये तो वेक्टर का सिंबल है। ये तो बच्चों क्या है सी वेक्टर, वेक्टर के ऊपर लगा हुआ है। इस सी वेक्टर की डायरेक्शन किधर है, ऊपर की तरफ, देखो ये एरो लगी हुई है। ऐसे ही डी वेक्टर की डायरेक्शन क्या है, डाउनवर्ड्स, ए वेक्टर की डायरेक्शन क्या है, अपवर्ड्स। तो यहाँ पे एक बात सोचो, ये ए वेक्टर तो मेरे को इसके पैरेलल दिखाई दे रहा है सी के, है ना, और सी वेक्टर और डी वेक्टर आपस में कोलिनियर क्यों है? क्योंकि इनकी जो लाइन ऑफ सपोर्ट है वो क्या है, सेम है। सपोर्ट क्या होती है आप समझते हो ना, जो इस, इस सी वेक्टर का, ये जो सी वेक्टर है ना, ये किस लाइन का एक हिस्सा है, ये पूरी एल लाइन का हिस्सा है, है ना, और ये डी वेक्टर भी किसका हिस्सा है, पूरी एल लाइन का हिस्सा है। तो अगर दो वेक्टर एक ही लाइन के पार्ट होते हैं, यानी कि जिनकी सपोर्ट एक ही लाइन होती है, उनको भी क्या बोलते हैं, कोलिनियर। और ये भी क्या है बच्चों, कोलिनियर। क्यों? जो ए वेक्टर की लाइन है एल वन, ये मान लो एल वन है, ये मान लो एल टू है, ये एल वन और एल टू क्या है यहाँ पे पैरेलल है, तो इन दोनों की सपोर्ट जो है वो क्या है, पैरेलल है। तो ए वेक्टर और फिर सी वेक्टर और डी वेक्टर यहाँ पे क्या है बच्चों आपके कोलिनियर VECTORS है। ये क्या है, कोलिनियर VECTORS। सब कुछ मैंने डिटेल में समझाया हुआ है Introduction Lecture में कि ये कोलिनियर ऐसे क्यों होते हैं, ठीक है। फिर बात आती है बच्चों सेकंड क्या, इक्वल वेक्टर की। इक्वल के अंदर क्या होता है आपका, डायरेक्शन भी सेम होनी चाहिए। इक्वल वेक्टर के लिए ध्यान रख लो, डायरेक्शन, डायरेक्शन क्या होनी चाहिए बच्चों आपकी, सेम होनी चाहिए, और मैग्नीट्यूड भी क्या होना चाहिए उनका, सेम होना चाहिए, है ना। मैग्नीट्यूड भी क्या होना चाहिए आपका, सेम होना चाहिए। तो आप देखो जिनका सेम डायरेक्शन और सेम मैग्नीट्यूड, आप ये देखो ये जो लगा रखी है ना इसने एक यूनिट, तो मतलब कि ये इक्वल है सारी की सारी। जैसे ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये इक्वल है, ये इतना पार्ट और ये इतना पार्ट क्या है बच्चों, इक्वल है। तो ये देखो ए वेक्टर ऊपर की तरफ जा रहा है, सी वेक्टर भी ऊपर की तरफ जा रहा है, है ना। और डी वेक्टर इक्वल नहीं हो सकता क्योंकि डी वेक्टर की डायरेक्शन अलग है, इसकी मैग्नीट्यूड तो सेम है ए और सी के इतना, लेकिन बच्चों ये क्या है, डायरेक्शन इसकी देखो अलग होगी। इन दोनों की डायरेक्शन देखो क्या है, अपवर्ड है। तो यहाँ पे कौन कौन से वेक्टर हो गए आपके, A vector and C vector are equal vector. समझ गए, इनकी डायरेक्शन भी क्या है, सेम है, और बच्चों मैग्नीट्यूड भी क्या है, सेम है। बाकी कोई भी दो वेक्टर ऐसे नहीं दिखाई दे रहे इस डायग्राम के अंदर जिनकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड क्या हो आपकी सेम हो, ठीक है। हो गया क्वेश्चन। फिर बात आती है थर्ड क्वेश्चन की, को इनिशियल वेक्टर। बच्चों को इनिशियल मैंने क्या बताया हुआ है, जिनका इनिशियल पॉइंट क्या हो, सेम, जो सेम इनिशियल पॉइंट से स्टार्ट होते हो। ये देखो ये तो इनिशियल पॉइंट हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे तो ये वेक्टर आके मिल रहा है ना, ये इनिशियल पॉइंट है। देखो इस इनिशियल पॉइंट से कितने वेक्टर जा रहे हैं, एक तो बी वेक्टर जा रहा है इधर, एक नीचे की तरफ डी वेक्टर जा रहा है और एक ऊपर की तरफ सी वेक्टर जा रहा है। मतलब कि इन तीनों वेक्टर्स का इनिशियल पॉइंट क्या है, ये सेम है बच्चों, ओ है ना। तो क्या लिखेंगे, C vector, D vector and B vector are co initial vector. ये क्या है आपके को इनिशियल VECTORS है। ये क्यों है, क्यों को इनिशियल vector, because because their initial point, इन तीनों वेक्टर का बच्चों जो इनिशियल पॉइंट है ओ, वो क्या है, सेम है। तो जिन vectors का इनिशियल पॉइंट सेम होता है उन्हीं को तो को इनिशियल वेक्टर बोलते हैं ना। तो ये तीनों वेक्टर आपके क्या हो जाएंगे, को इनिशियल हो जाएंगे। खत्म क्वेश्चन। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन, आपकी एक्सरसाइज स्टार्ट होगी, Exercise10.1। इसमें आपको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है डिस्प्लेसमेंट 40 किलोमीटर की, 30 डिग्री ईस्ट ऑफ नॉर्थ। बच्चों ईस्ट ऑफ नॉर्थ का मतलब क्या है, नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ आप जाना चाहते थे, लेकिन मान लो आपकी मम्मी ने कहा कि नॉर्थ में मत जाओ, सीधा नॉर्थ से आप चलते चलते ईस्ट की तरफ मुड़ जाओ, कितना, 30 डिग्री। बस इसका मतलब आप ऐसे समझा करो इजी लैंग्वेज में। तो देखो डायग्राम बना लेते हैं हम डायरेक्शन का, जैसे मैं आपको करवा रहा हूँ पेपर में बिल्कुल वैसे एज इट इज कॉपी कर देना, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। सबसे पहले तो आपको डायरेक्शन देखनी है। देखो ईस्ट ऑफ नॉर्थ कौन सी होती है, ये नॉर्थ है। आप नॉर्थ में चलना चाहते थे, मतलब ऐसे सीधा चलना चाहते थे ऊपर की तरफ, है ना, यहाँ पे, लेकिन आपकी मम्मा के कहने पे आप सीधा चलते चलते ईस्ट की तरफ मुड़ गए। ईस्ट कौन सी है, देखो ये, तो यहाँ से यहाँ मुड़ोगे लेकिन 30 डिग्री पे। देखो बच्चों अगर बिल्कुल बीचों बीच लाइन ड्रॉ कर दोगे ऐसे तो 45 होता है, तो आप थोड़ा सा, वैसे तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर भी एग्जामिनर को ये पता लगे ना कि बच्चे को नॉलेज है कि 30 डिग्री एंगल कितना होता है। लगभग ये 30 डिग्री है, क्यों, ये वाला एंगल लगभग इसका मैंने क्या बनाया है, डबल बनाया है, क्योंकि ये पूरा कितना होता है 90 डिग्री। तो ये कितना हो गया आपका 30 डिग्री। डायरेक्शन ऊपर की तरफ दिखा दो, और अब आपको मैग्नीट्यूड दिखाना है 40। वही एक यूनिट को आप क्या मान लो, 10 किलोमीटर मान लो, और इसके चार हिस्से बना दो। देखो 1 2 3 और 4, है ना, ये यहाँ पे एरो लगा दो। और ये क्या है बच्चों, 1 यूनिट किसके इक्वल है, 10 किलोमीटर के। इसको P नाम दे दो, इस पॉइंट को O नाम दे दो। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे हेयर OP vector. जो ये OP vector है ना, ये हमारा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है जो 40 किलोमीटर की डिस्प्लेसमेंट को शो कर रहा है in the direction of 30 degree east of north. Here OP vector shows the displacement of displacement of 40 kilometre. Direction कौन सी है, 30 डिग्री ईस्ट ऑफ साउथ। अब आप समझ गए, ये क्वेश्चन जो अपना पहला एग्जाम्पल था सेम वैसा ही क्वेश्चन है। अब देखो सेकंड क्वेश्चन बच्चों, आपको क्लासीफाई करना है इन क्वांटिटीज को स्केलर्स और vectors के अंदर। ये सारा आप कर ही लोगे। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, 10 किलोग्राम। 10 किलोग्राम आपका क्या होता है बच्चों, मास होता है, सिंपल। ये मास है और मास क्या होती है हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है। मास क्या होती है बच्चों, स्केलर क्वांटिटी होती है। 2 मीटर नॉर्थ वेस्ट, यानी कि आप 2 मीटर चले हो लेकिन किस डायरेक्शन में, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में। तो ये क्या होगी आपकी डिस्प्लेसमेंट होगी ना, 2 मीटर नॉर्थ वेस्ट। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में तो ये फर्क होता है कि डिस्प्लेसमेंट के अंदर डायरेक्शन भी आ जाती है। तो ये क्या है आपकी बच्चों, वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि ये डिस्प्लेसमेंट शो कर रहा है, ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है।
फिर है आपका 40 डिग्री, ये तो बच्चों एंगल की मेजरमेंट है, है ना, कि 40 डिग्री पे गए हो, लेकिन कितना गए हो बच्चों, ये इसने डायरेक्शन तो बता दी कि आप मान लो मैं कहता हूँ नॉर्थ से ईस्ट की तरफ आप 40 डिग्री चले गए यहाँ पे ऐसे, लेकिन कितना दूर गए इसकी क्या है आपको मैग्नीट्यूड नहीं बताया, इसका मैग्नीट्यूड नहीं बताया कि आप कितना दूर चले गए, तो इसलिए ये क्या है सिर्फ एक स्केलर क्वांटिटी है। समझ गए ना क्यों स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि इसमें मैग्नीट्यूड नहीं है, सिर्फ क्या है इसमें डायरेक्शन आपको बताई गई है। फिर देखो फोर्थ पार्ट बच्चों, फोर्थ पार्ट में ये क्या है आपकी पावर की यूनिट होती है वोट, ये आपकी इलेक्ट्रिक चार्ज की यूनिट होती है। ये बच्चों जो फिजिक्स वाले बच्चे हैं वो तो आसानी से समझ ही जाएंगे, जो कॉमर्स या आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं उनको इतना समझने की जरूरत भी नहीं है। पेपर में ये क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, अगर एक नंबर में पूछ भी लिया तो एक दो चीज़ें रट लो। आप ये मान लो जिनके बारे में आपने सुना नहीं, वाट के बारे में और इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में, इनको आप क्या कर दो, वेक्टर क्वांटिटी नाम दे दो। दोनों की दोनों क्या है बच्चों, ये वेक्टर क्वांटिटी है, सॉरी पावर जो है आपकी स्केलर क्वांटिटी होती है, ये क्या है आपकी स्केलर क्वांटिटी है। और ये क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसकी यूनिट होती है, एक्सेलरेशन है, और एक्सेलरेशन क्या होता है बच्चों आपकी वेक्टर क्वांटिटी होता है। अब देखो आपका थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन में भी आपको स्केलर और वेक्टर क्वांटिटी में क्लासीफाई करना है। टाइम पीरियड, टाइम पीरियड क्या होता है बच्चों, स्केलर क्वांटिटी होता है। डिस्टेंस भी क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है। फोर्स क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है। वेलोसिटी क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी। और वर्क डन क्या होता है बच्चों, स्केलर क्वांटिटी। कितना काम किया है, किस डायरेक्शन में, उसका कोई मतलब नहीं है, तो वर्क डन क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है। फोर्थ क्वेश्चन देखो, ये आपके थर्ड एग्जाम्पल की तरह है। इस फिगर में आपको आइडेंटिफाई करने हैं ये चीजें। ये एक स्क्वायर है, है ना, स्क्वायर है मतलब चारों साइड इसकी क्या है, इक्वल है। को इनिशियल वेक्टर, ध्यान से देखो, को इनिशियल वेक्टर जिनका इनिशियल पॉइंट क्या हो बच्चों, सेम हो, जिन vectors का इनिशियल पॉइंट सेम हो। देखो जहाँ पे ये एरो आके मिल रही है ना, तो वो तो इनिशियल पॉइंट हो ही नहीं सकता, वो तो टर्मिनल पॉइंट है। इनिशियल पॉइंट आपको कहाँ पे दिख रहा है, देखो इन तीन पॉइंट पे तो एरो है, तो ये तो इनिशियल पॉइंट हो ही नहीं सकता, यहाँ पे कोई एरो नहीं है, मतलब कि ए वेक्टर उधर जा रहा है देखो, और डी वेक्टर नीचे की तरफ आ रहा है, तो ये ए और डी वेक्टर दोनों सेम पॉइंट से स्टार्ट होते हैं। मान लेते हैं ये पॉइंट क्या है आपका, ए है, तो कौन कौन से है बच्चों, A vector and D vector. ये आपके कौन से वेक्टर है, को इनिशियल वेक्टर। समझ गए क्यों, क्योंकि बाकी तीनों के ऊपर, तीनों साइड के ऊपर देखो एरो लगी हुई है, यहाँ कोई एरो नहीं है, इसका मतलब ये इनिशियल पॉइंट हम मान सकते हैं। सेकंड है बच्चों आपका इक्वल vectors. फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि इक्वल vectors कौन कौन से होते हैं, जिनकी डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों क्या हो बच्चों, सेम हो। डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड both are same, तब उनको हम क्या बोलते हैं, इक्वल vectors बोलते हैं। तो अब ये स्क्वायर है, स्क्वायर की चारों साइड तो इक्वल होती है, नो डाउट, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। बस आप डायरेक्शन देख लो कौन से दो वेक्टर की डायरेक्शन इक्वल है। मेरे को यहाँ पे दिखाई दे रही है ए वेक्टर, देखो इसकी डायरेक्शन भी इधर है, और सी वेक्टर देखो, सी वेक्टर इसकी डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। सी वेक्टर की डायरेक्शन इधर है, ए की तो गलती मत कर देना, ए वेक्टर की उधर, सी वेक्टर की इधर। तो ए और सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो इक्वल है, लेकिन इनकी डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है, इसलिए इक्वल नहीं है। अब फिर मैं देखता हूँ किसको, बी और डी को देखना पड़ेगा। बी और डी को ही देख सकता हूँ बस, बाकी तो कोई बनेगा नहीं है ना अपोजिट साइड को। बी की डायरेक्शन देखो डाउनवर्ड है और डी की डायरेक्शन भी क्या है देखो डाउनवर्ड है, और इनका मैग्नीट्यूड तो सेम है ही। मैग्नीट्यूड सेम क्यों है, क्योंकि ये एक स्क्वायर की साइड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे B vector and D vector are equal vectors. ये क्या है बच्चों, इक्वल vectors, क्योंकि इनकी डायरेक्शन क्या है, सेम है। और मैग्नीट्यूड सेम क्यों है, क्योंकि ये दोनों वेक्टर एक स्क्वायर की साइड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और स्क्वायर की चारों साइड की लेंथ इक्वल होती है, इसलिए इनका मैग्नीट्यूड जो है, बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड और डी वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ये तो क्या है बच्चों, सेम है ही। अब देखो थर्ड पार्ट, ये इंपॉर्टेंट है। थर्ड पार्ट, थर्ड में क्या कहता है, कोलिनियर बट नॉट इक्वल। कहता है कोलिनियर हो लेकिन इक्वल ना हो, कोलिनियर हो बट नॉट इक्वल। इक्वल तो कब होते हैं आपको पता है बच्चों, इक्वल इसमें स्क्वायर के अंदर दो इक्वल वेक्टर या तो ये होंगे ए और सी है ना, या बी और डी होंगे। हमें पता है ए और सी इक्वल नहीं है, क्यों? क्योंकि इनकी डायरेक्शन अलग है। देखो ए इस डायरेक्शन में जा रहा है, सी इस डायरेक्शन में जा रहा है, लेकिन क्या ये कोलिनियर है? क्या ये कोलिनियर है? कोलिनियर वेक्टर के अंदर मैंने आपको बहुत डिटेल के अंदर समझाया हुआ है कि डायरेक्शन सेम हो भी सकती है और नहीं भी, लेकिन बच्चों इनकी जो सपोर्ट लाइन होती है वो आपस में पैरेलल होनी चाहिए। अच्छा, स्क्वायर की अपोजिट साइड तो क्या होती है, पैरेलल ही होती है। ये क्या होती है बच्चों, पैरेलल, क्योंकि हर एक एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का, और इन दोनों का सम कितना हो गया, 180। कोई इंटीरियर एंगल, कोई इंटीरियर एंगल है तो लाइंस क्या है, पैरेलल। ये मेरे को यहाँ पे दिखाई दे रही है कि ए वेक्टर और सी वेक्टर जो है ना, A vector and C vector are not equal, ये इक्वल वेक्टर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बच्चों इनकी डायरेक्शन क्या है, अलग अलग है, ये उस डायरेक्शन में जा रहा है, ये इस डायरेक्शन में, लेकिन ये कोलिनियर है। क्यों कोलिनियर है? ये कोलिनियर क्यों है? देखो कोलिनियर कह लो या पैरेलल कह लो, एक ही बात है वेक्टर के अंदर, ठीक है। कोलिनियर vectors या पैरेलल vectors दोनों का एक ही मतलब है। ये है but these are, but these are collinear vectors. ये क्या है बच्चों, कोलिनियर vectors है, समझ गए। अच्छा, एक क्वेश्चन इसके अंदर आपसे और भी पूछा जा सकता है। मान लो फोर्थ क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से पूछ रहा हूँ, collinear and equal, collinear and equal both, collinear भी हो और इक्वल भी हो। तो बच्चों देखो ये तो दिखाई दे रहे हैं ना, बी वेक्टर और डी वेक्टर, बी वेक्टर और डी वेक्टर क्या है आपके, कोलिनियर वेक्टर है और इक्वल वेक्टर भी है। अच्छा एक फिफ्थ क्वेश्चन मैं आपसे और पूछ लेता हूँ, vectors which are not collinear, vectors which are, आपको सारी नॉलेज होनी चाहिए, अगर आप करने ही लगे वेक्टर का चैप्टर, पेपर में कुछ भी पूछ ले आपसे, आपको आंसर देना आना चाहिए। कोलिनियर नहीं है बच्चों, आपको ये पता है कि A vector C vector collinear है, बी वेक्टर और डी वेक्टर कोलिनियर है, तो कौन से नहीं है, ए वेक्टर डी वेक्टर लिख दो, है ना, A vector and D vector लिख दो, यानी कि एडजेसेंट साइड्स को रिप्रेजेंट करने वाले वेक्टर, ए वेक्टर और बी वेक्टर लिख लो, A vector and B vector लिख लो, बी और सी लिख दो, बी और क्या लिख दो, क्योंकि ये तो परपेंडिकुलर वेक्टर है, और फिर सी और डी वेक्टर लिख लो, C vector and D vector लिख लो। तो ये वेक्टर क्या है आपके, नॉट कोलिनियर या नॉन कोलिनियर। और कोलिनियर वेक्टर के दो पेयर कौन कौन से हैं, ए और सी, बी और डी। दो पेयर कोलिनियर वेक्टर के कौन से हैं बच्चों, ए और सी कोलिनियर है और बी और डी आपस में क्या है, कोलिनियर है। इक्वल वेक्टर का इसमें एक ही पेयर है, कौन सा, बी और डी। कौन सा है बच्चों, B vector equal to D vector. किसी भी डायग्राम को स्टडी करो, पूरी डिटेल के अंदर स्टडी करो, ताकि एग्जाम में उस डायग्राम के ऊपर बेस्ड कोई भी क्वेश्चन आए ना तो आप आसानी से उसको कर सको। ठीक है, ये हो गया आपका। अब ये देखो इस क्वेश्चन में क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और इस तरह के क्वेश्चन आपको देखो तब आते हैं जब वेक्टर की आपको पूरी नॉलेज होगी। अब Introduction Lecture जिस बच्चे ने सुना है ना उसके लिए ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है। देखो पहला क्वेश्चन ट्रू फॉल्स बताना आपको सिर्फ। A vector and minus A vector are collinear. बच्चों इसके अंदर आप ये बताओ ए वेक्टर और minus A vector, collinear vector की डेफिनेशन में मैंने आपको बताया था कोलिनियर वेक्टर चेक करने का क्या तरीका होता है। अगर एक वेक्टर दूसरे का क्या हो बच्चों, स्केलर मल्टीपल हो, इफ वन वेक्टर कोलिनियर में क्या होता है, is a scalar multiple of the scalar multiple of the other vector. Scalar multiple का मतलब होता है उसका ट्वाइस, उसका थ्राइस, उसका माइनस वन टाइम्स, उसका टू टाइम्स, ऐसे है ना। Scalar multiple of the other vector, then these two vectors are called, these two, ये डेफिनेशन सारी आपकी नोटबुक में लिखी होनी चाहिए, आर कॉल्ड कोलिनियर vectors. ये है। अब यहाँ पे तो ये दिखाई दे ही रहा है कि ए वेक्टर और माइनस ए वेक्टर, देखो क्या दोनों स्केलर मल्टीपल नहीं है एक दूसरे के, मतलब कि क्या मैं माइनस ए वेक्टर को minus times of A vector लिख सकता हूँ ना, यानी कि इस वेक्टर को आप है ना अपने दिमाग में एक बार बी वेक्टर नाम दे दो, ए माइनस ए वेक्टर को आप क्या दे दो नाम बच्चों, बी वेक्टर। तो बी वेक्टर क्या है, minus times of A vector, यानी कि बी वेक्टर पहले वेक्टर का माइनस वन टाइम्स है और ये स्केलर मल्टीपल हो गया, इट मीन्स ये दोनों क्या है बच्चों आपके कोलिनियर है। Hence A vector and B vector are collinear, यही तो होते हैं कोलिनियर वेक्टर की डेफिनेशन। अब देखो आपका सेकंड पॉइंट बच्चों, सेकंड पॉइंट में, सेकंड में क्या कहता है, two collinear vectors are always equal in magnitude. दो कोलिनियर वेक्टर कहता है हमेशा मैग्नीट्यूड में इक्वल होते हैं, बिल्कुल भी नहीं होते। आप जैसे ही डायग्राम बनाओगे ना आपको तुरंत पता लग जाएगा ये गलत बोल रहा है। ये वेक्टर है और ये वेक्टर है, बताओ ये दोनों क्या है, कोलिनियर है, क्योंकि इनकी जो लाइन ऑफ सपोर्ट है वो क्या है बच्चों, पैरेलल है। ये दो वेक्टर कोलिनियर है, ए वेक्टर, आप डायग्राम भी बना के दिखा दो एग्जामिनर को, and B vector are collinear. ये कोलिनियर वेक्टर है, लेकिन कौन कह रहा है इनका मैग्नीट्यूड इक्वल है, ये बड़ा वेक्टर है ना, कितना भी आगे ले जाओ इसको, बट ए वेक्टर का magnitude, but they have, they do not have same magnitude, they do not have same magnitude. तो इसलिए जो इसका आंसर है बच्चों क्या है, फॉल्स है। क्यों फॉल्स है, क्योंकि ये तो कह रहा है ऑलवेज जो मैग्नीट्यूड होगा ना, मैग्नीट्यूड क्या होगा, वो इक्वल होगा। हाँ इक्वल हो सकता है, लेकिन हमेशा इक्वल होना जरूरी नहीं है। थर्ड पार्ट देखो बच्चों, अब थर्ड पार्ट में क्या बोला गया है आपसे, two vectors having same magnitude are collinear. कहता है दो वेक्टर जिनका मैग्नीट्यूड सेम हो वो कोलिनियर होते हैं। ऐसा कैसे हो सकता है बच्चों, मैग्नीट्यूड सेम मतलब मान लो एक तो आप इधर गए 40 किलोमीटर, मान लो ये 10 किलोमीटर इधर गए, एक इधर 10 किलोमीटर चले गए आप, इनका मैग्नीट्यूड तो क्या है दोनों वेक्टर्स का सेम है, लेकिन ये कोलिनियर कहाँ है, इनकी जो लाइन ऑफ सपोर्ट है वो क्या होनी चाहिए बच्चों, पैरेलल। देखो ये दोनों लाइन के आपस में आपको पैरेलल दिखाई दे रही है, एल वन और एल टू लाइन कहाँ पैरेलल है, L one is not parallel to L two, is not parallel to L two. तो वेक्टर का मैग्नीट्यूड सेम होने से वो कोलिनियर हो जाए ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसा जरूरी बिल्कुल भी नहीं है। जिन बच्चों ने वेक्टर को थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, मैं और एग्जांपल दे देता हूँ। एक वेक्टर को मान लो आप क्या, I vector plus J vector और प्लस में के वेक्टर, और बी वेक्टर को मान लो आप मान लो minus I plus J plus K, इनका मैग्नीट्यूड क्या है दोनों का सेम है। ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड आप निकालोगे वन का square one plus one plus one यानी कि रूट थ्री है। बी वेक्टर का आप मैग्नीट्यूड निकालोगे माइनस वन का स्क्वायर भी वन होता है, इसका भी रूट थ्री है। देखो ये दोनों वेक्टर का मैग्नीट्यूड तो क्या है सेम है, लेकिन, लेकिन बच्चों इनके जो डायरेक्शन रेशियो है, मतलब कि इसका आई का कोफिशिएंट वन, यहाँ minus one, one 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 one, ये तीनों क्या है इक्वल नहीं है ना, ये तो इक्वल है लेकिन ये इक्वल नहीं है। और कोलिनियर वेक्टर के जो आपके डायरेक्शन रेशियो होते हैं या इनके जो कोरस्पॉन्डिंग कंपोनेंट होते हैं आई जे के के, वो प्रोपोर्शनल होते हैं, मतलब उनका रेशियो क्या होता है सेम। तो ये जरूरी नहीं है कि जिनका सेम मैग्नीट्यूड हो वो हमेशा ही क्या हो बच्चों, कोलिनियर हो। समझ गए आप? तो मैंने डायग्राम बना के सब कुछ आपको एक एक चीज समझाई है।
अब देखो लास्ट पार्ट इसका, इसमें कहता है two collinear vectors having same magnitude, कहता है दो कोलिनियर वेक्टर है जिनका मैग्नीट्यूड भी सेम है, वो इक्वल है। अब बच्चा कंफ्यूज हो सकता है कि हाँ ऐसा हो सकता है। कोलिनियर वेक्टर का मतलब बच्चों जैसे एक ए वेक्टर हो गया, एक बी वेक्टर हो गया, है ना। मैं मान लेता हूँ यहाँ पे ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड और बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या है, सेम है। ये भी आप 10 किलोमीटर जा रहे हो इधर और ये भी आप कितना जा रहे हो, 10 किलोमीटर। तो आप कहोगे सर इनकी तो डायरेक्शन भी सेम है और मैग्नीट्यूड भी सेम है। इक्वल वेक्टर के लिए क्या होना चाहिए बच्चों बताओ आप मेरे को, बस डायरेक्शन प्लस मैग्नीट्यूड है ना, डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों सेम होने चाहिए तो वो वेक्टर इक्वल होते हैं। और बच्चा कहेगा सर ये देखो मैंने डायग्राम से दिखा दिया, डायरेक्शन भी सेम है और मैग्नीट्यूड भी सेम है और ये वेक्टर कोलिनियर भी है, इसका मतलब ये इक्वल हो गए। लेकिन मैं कहता हूँ अगर आपने कोलिनियर वेक्टर की डेफिनेशन को अच्छे से सुना है, मैंने कहा था यस ये तो ट्रू है ही है नो डाउट, लेकिन कोलिनियर वेक्टर तो ये भी हो सकते हैं बच्चों, ये भी कोलिनियर वेक्टर हो सकते हैं। डायरेक्शन जरूरी नहीं है कोलिनियर के अंदर सेम हो, डायरेक्शन आपकी ऑपोजिट भी हो सकती है। ये vector here A vector and B vector are collinear, क्योंकि इनकी जो लाइन ऑफ सपोर्ट है वो क्या है बच्चों, पैरेलल है। मान लो ये लाइन इसकी सपोर्ट कर रही है, ये इसकी सपोर्ट कर रही है बी वेक्टर की, तो ये दोनों क्या है आपस में पैरेलल है। मान लो ये एल वन लाइन है मान लेते हैं, ये क्या है एल टू लाइन है, एल वन एल टू क्या है पैरेलल, क्योंकि तभी तो ये कोलिनियर बनेंगे। और इनका मैग्नीट्यूड भी मैंने क्या कर दिया, सेम कर दिया, लेकिन इसके बावजूद भी बच्चों क्या है ये इक्वल नहीं है। क्यों? क्योंकि इक्वल के लिए डायरेक्शन सेम होनी चाहिए। बट यहाँ लिखेंगे A vector is not equal to B vector, क्यों? Because, because their directions are not same. हर चीज़ को, एक एक चीज़ को अच्छे से समझो तो आपको क्वेश्चंस का आंसर देने में कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, चाहे पेपर में कुछ भी पूछ ले। आप छोटा सा डायग्राम बना के देखो और उसका ट्रू फॉल्स का आंसर आप तुरंत बता दोगे। अदरवाइज क्या करना पड़ेगा आपको बच्चों, रटना पड़ेगा, और रटोगे तो पेपर वाला एग्जामिनर आपसे कुछ नया क्वेश्चन पूछ लेगा तो आप उसका आंसर नहीं दे पाओगे, यानी कि आपके मार्क्स कट जाएंगे। इतनी मेहनत करने के बावजूद भी आपको ये कॉन्फिडेंस नहीं आएगा कि आपका क्वेश्चन पेपर में हंड्रेड परसेंट ठीक होने के चांस है। ठीक है, तो आप क्या करो, अच्छे से चीज़ों को समझो। एक बार आप Introduction Lecture देख लोगे ना हर एक्सरसाइज का, तो मैं कहता हूँ एक्सरसाइज का एक सिंगल क्वेश्चन भी ऐसा नहीं होगा जो आपसे सोल्व ना हो, क्योंकि मैंने ये Introduction Lecture इसी हिसाब से बनाए हैं कि आपकी एक्सरसाइज में क्वेश्चन कैसे कैसे आएंगे, उसका पूरा कॉन्सेप्ट क्या है, ताकि वहाँ पर एक बार आप बच्चा वो लेक्चर देख लेना और जो थोड़ा सा भी मैथमेटिक्स में ठीक है इसके सारे के सारे अनसोल्ड क्वेश्चन को, एग्जाम्पल को वो खुद से खुद कर पाए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care.